हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ बेसन के gtte की बिल्कुल राजस्थानी स्टाइल में सब्जी। तो आज मैं आपको बताऊंगी बिल्कुल राजस्थानी स्टाइल में बेसन के gtte ki sabzi बनाना। देखिए, ये मैंने desi ghee में बनाई है क्योंकि राजस्थानी जो असली gtte ki sabzi है वो desi ghee में ही बनती है। आप चाहें तो इसे सरसों के तेल या रिफाइंड जो भी आप चिकनाई पसंद करें उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन जो इसका ओरिजिनल टेस्ट है वो desi ghee में ही आता है। तो चलिए, तो अब मैं आपको सामान दिखा देती हूँ कि, कि मैंने बेसन के gtte ki sabzi में क्या क्या यूज किया। ये मैंने सबसे पहले ले लिया है बेसन, ये ले लिया है desi ghee, ये ले लिया थोड़ी सी दही, ये ले लिए मैंने pyaz मोटी मोटी काट के और lhsun, इन्हें मैं पेस्ट बना लूँगी इनका पीस कर। ये मैंने tmatr, tmatr में हरी मिर्च और करी पत्ता डाल लिया है और ये ले लिया मैंने ajwine और भुना हुआ जीरा बेसन में डालने के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम बेसन का एक डो तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने बेसन में सबसे पहले डाल लिया है नमक। अब डाल दूंगी इसमें dhaniya powder, ये डाल दी मैंने इसमें थोड़ी सी haldi, ये डाल दूंगी मैं इसमें भुना हुआ जीरा और ajwine. ये मैंने हाथ से मसल कर रख लिए थे पहले ही, तो हाथ से मसल कर अच्छे से डाल देने हैं इनको। अब ये डाल दिया मैंने इसमें थोड़ा सा garam masala और इसमें अब मैं डाल दूंगी दो चम्मच दही। ये देखिए मैंने दो छोटी चम्मच दही ली है और थोड़ा सा डाल दूंगी इसमें दो चम्मच छोटी, दो छोटी चम्मच घी। अब इसे अच्छे से घोलकर इसमें हल्का सा मिला लेंगे पानी और इसका एक डो तैयार कर लेंगे टाइट। देखिए टाइट डो तैयार करना है, इसलिए पानी बिल्कुल थोड़ा सा डालना है। अभी मैं आपको दिखा दूंगी। ये देखिए ये हमारा डो तैयार है। अब हल्की सी चिकनाई हाथ पर लगाकर इसके हम छोटी-छोटी लोइयां तोड़ लेंगे। बराबर बराबर लोइयां तोड़ लेनी है। उसके बाद इस तरीके से हाथ से मसलते हुए इसकी इस तरीके से लंबी लंबी ये लोई बना देनी है। और अब हमने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में चढ़ा, चढ़ा लेंगे हम एक गिलास पानी। देखिए ये पानी हमें वेस्ट नहीं करना है, ये इसी पानी को हमें सब्जी में यूज करना है, तो इसलिए जितनी आप सब्जी बना रहे हैं उसी हिसाब से पानी डालिए। मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब इसमें मैं अपनी सारी ये बेसन के gtte डाल दूंगी। जब पानी में उबाल आ जाएगा तो उसके बाद डालने हैं ये। और इस तरीके से डालकर सारे इसको हाई फ्लेम पर पकाना है, तो हाई फ्लेम पर इसको ढककर पकाना है। तो अब इसको हम ढक्कन बंद करके रख देंगे कुछ टाइम के लिए। पानी ज़्यादा ही डालिएगा क्योंकि हाई फ्लेम पर जब आप पकाएंगे तो पानी कम हो जाता है। तो जब तक हमारे gtte तैयार हो रहे हैं तब तक हम मसाला पीस लेते हैं। मसाला पीसने के लिए सबसे पहले मैंने tmatr डालकर tmatr पीस लिए हैं। tmatr का अलग पेस्ट बना लिया। मैं pyaz और lhsun का पेस्ट बिल्कुल अलग बना लूँगी। तो अब इसी जार में मैं अपने pyaz और lhsun डालूंगी और इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी।
पानी डालने से ही जल्दी से पिस जाएगी, इसीलिए। अब ये देखिए, ये हमारा पेस्ट भी तैयार है। तो अब हमारा tmatr pyaz का पेस्ट तैयार हो गया है। अलग अलग पेस्ट तैयार करना है इनका। अब हम अपने गट्टे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, देखिए गट्टे के ऊपर हल्के से दाने से आ जाएंगे तो समझिएगा आपके गट्टे बिल्कुल परफेक्टली तैयार हुए हैं। अब हम एक चाकू की हेल्प से गट्टे को इस तरीके से चेक कर लेंगे। देखिए चाकू के साथ बिल्कुल भी चिपक कर नहीं आया है, तो इसका मतलब हमारे गट्टे तैयार हैं। अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और गट्टे को एक, गट्टों को एक प्लेट में निकाल लेंगे और ये पानी को हम एक कटोरी में करके रख लेंगे अलग से सब्जी में यूज करने के लिए। ये देखिए, अब इस तरीके से हम सारे गट्टे अपने निकाल लेंगे और उसके बाद इन्हें चाकू की हेल्प से अपनी पसंद के अनुसार काट लेंगे। जैसे भी आपको गट्टे पसंद हो, मोटे पसंद है तो मोटे कट कर लीजिए और बारीक बारीक पसंद है तो पतले पतले बारीक बारीक गोल पीस कर लीजिए। अब ये देखिए, ये पानी हमें सब्जी में यूज करना है। तो इस तरीके से देखिए मैंने काट लिए हैं अपने गट्टे। ये देखिए सारे गट्टे मेरे तैयार हो गए हैं कट कर। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में चढ़ा लूँगी सबसे पहले desi ghee और घी को और अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे हम जीरा। जीरा चटकने के बाद इसमें डाल देंगे हम pyaz का पेस्ट, lhsun pyaz का पेस्ट जो हमने तैयार किया था। अब इसे अच्छे से चलाते हुए गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे और जब ये गोल्डन फ्राई हो जाएगा तो उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपने मसाले। अब ये देखिए गोल्डन फ्राई हो गया तो इसमें सबसे पहले मैंने डाल दिया namak, haldi, dhaniya powder, kashmeeri lal mirch, थोड़ी सी हींग और अब इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम tmatr का पेस्ट। इसे भी अच्छे से चलाते हुए हम भून लेंगे अच्छे से। ये देखिए जब हमारा मसाला अच्छे से चिकनाई छोड़ देगा तो उसके बाद हम डाल देंगे थोड़ी सी दही। ये देखिए दो ढाई चम्मच इसमें दही डाल देनी है लगभग। और दही डालने के बाद लगातार चलाते रहना है, क्योंकि अगर दही फट गई तो हमारी सारी सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो बराबर दही को जब तक कि उबाल ना आ जाए तब तक दही को इस तरीके से बराबर चलाते रहना है दही डालने के बाद इसको। अब ये देखिए अब उबाल आ गया यार, ये मसाला हमारा अच्छे से तैयार हो गया। तो इसमें डाल देंगे हम अपने गट्टे और अब इसमें डाल देंगे हम जो गट्टे का पानी था वो पानी और इसे अच्छे से चलाते हुए पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। और ये लाजवाब सब्जी हमारी तैयार है गट्टे की। जब कोई सब्जी समझ में ना आए तो फटाफट से बेसन से ये तैयार कीजिए गट्टे की लाजवाब सब्जी।
देखिए, अच्छी सब्ज़ी तैयार हुई है हमारी, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है और ये खाने में बहुत टेस्टी बनी है। तो हमारे गट्टे भी एकदम सॉफ्ट बने हैं। जब आप इस तरीके से gtte ki sabzi बनाएँगे तो आपके गट्टे एकदम सॉफ्ट बनेंगे और खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। कुछ लोग बोलते हैं कि उनके गट्टे थोड़े हार्ड हो जाते हैं, तो इस तरीके से आप बेसन को तैयार कीजिए, उसमें दही और घी डालकर, तो आपके गट्टे बहुत ही मुलायम बनेंगे। अब ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। तो thank you so much guys, कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, एक नई वीडियो के साथ।